तो गाइस आज मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ जावास्क्रिप्ट में कि वेर, Let And Const में डिफरेंस क्या होते हैं जावास्क्रिप्ट में, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि var, let And Const कैसे यूज़ किए जाते हैं जावास्क्रिप्ट की फाइल्स में। आपको नहीं पता तो आई बटन पर जाकर के देख सकते हैं। एंड then अगर आपको फिर भी कोई क्वेरी होती तो आप हमारे WhatsApp Group को जरूर ज्वाइन करें, जो कि डिस्क्रिप्शन नीचे दिया हुआ है, ठीक है। तो var, let And Const का यूज़ क्या है वो मैं आपको इस फाइल के जरिए बताने वाला हूँ, इस फाइल में कर करके। तो पहले मैं क्या करता हूँ, पहला जो डिफरेंस होता है वो समझने की कोशिश करिएगा, सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। मान के चलिए वेर एक्स इक्वल टू मैंने किया यहाँ पर 12, ठीक है, और मैं क्या करता हूँ वेर एक्स इक्वल टू यहाँ पे करता हूँ 20, और फिर मैं करता हूँ कंसोल डॉट लॉग, ठीक है गाइस, एंड then मैं यहाँ पे एक्स को प्रिंट करूँगा, ठीक है। तो अभी क्या है, अभी आपको भी पता है आउटपुट क्या आने वाला है। लाइक अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, मैंने एक वेरिएबल सेम नेम से बनाया है एक्स एक्स, ठीक है। तो जब मैंने सेम वेरिएबल को यहाँ पर री यूज्ड किया है, मतलब री असाइन किया है, री मतलब क्रिएट किया है, तो यहाँ पर जो आउटपुट है आपको मिलने वाला है 20 मिलने वाला है। आप भी जानते ही हैं, अगर आपको नहीं पता है तो आप चेक करें हमारे ट्यूटोरियल्स। तो मैं इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पर जाता हूँ, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको 20 मिल रहा है। अगर बाय the way मैं लाइक 20 यहाँ लिखता, यहाँ पे 30 लिखता, तो अब जो आउटपुट मिलने वाला है आपको 30 मिलने वाला है, ठीक है। सेम यही कंडीशन अगर मैं लेट के साथ करूँ, लाइक मैं यहाँ पे लिख दूँ लेट एंड then let, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, बैर में मैं लिख रहा हूँ तो बैर में मेरा जो है लास्ट वाला जो रिक्रिएटेड एलिमेंट वो वेरिएबल है वो मेरे को शो कर रहा है। अब बाय the way मैं लेट का यूज करके ये दोबारा बना रहा हूँ, मतलब दो बार क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे मैंने बैर में किया तो नेम सेम रखा है यहाँ पे, यहाँ पे भी नेम सेम रखा है, ठीक है। अब आपको जो है एरर मिलने वाली है वो देखिएगा गाइस यहाँ पे, तो देख सकते हैं गाइस अन, यहाँ पे, यहाँ से समझिए इस एरर को, identifier x has already been declared. इसने क्या बोला कि एक्स ऑलरेडी डिक्लेयर्ड है, आप इसे दोबारा असाइन नहीं कर सकते हैं, मतलब दोबारा इसे क्रिएट नहीं कर सकते हैं इस एक्स वेरिएबल को। अगर आप चाहते हैं तो बाई रख सकते हैं, तो अब यहाँ पर अभी आपको सही देने वाला आउटपुट, ठीक है। अगर आप देखिए दोबारा यहाँ पे क्या करें कि दोबारा बाई के बाई वेरिएबल को दोबारा से क्रिएट करेंगे तो आपको दोबारा से एरर दे देगा कि यहाँ पर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। देख सकते हैं Y has already been declared. तो ये क्या बोलता है, अगर लेट जब भी आप यूज कर रहे होते हो, बैर यूज कर रहे होते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, वो रिक्रिएट कर देता है आपके लिए। पर जब आप लेट यूज करोगे तो आप एक वेरिएबल का नेम सेम नहीं रख सकते, मतलब दो वेरिएबल के नेम सेम नहीं रख सकते, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बाई वाई में सेम नहीं रख सकता, एक्स एक्स में सेम नहीं रख सकता। अगर मैं वन वाले को एक्स रखता हूँ एंड then third वाले को एक्स रखता हूँ तब भी मेरे को ये एरर देने वाला है, ठीक है, X has already been declared. तो यहाँ पर आप जो है डिफरेंट डिफरेंट नेम दे सकते हैं, ठीक है।
अब 22 आ गया आपका। अब सेम आपको डिफरेंस समझ में आया कि वेर में देखा हमने कि वेर में हम एक नेम से कई वेरिएबल्स बना सकते हैं, पर लेट के केस में आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, ठीक है। एंड then same मैं क्या करता हूँ, कॉन्स्ट का यहाँ पे बनाता हूँ, कॉन्स्ट, ठीक है। कॉन्स्ट नाम का एक हमने यहाँ पर कीवर्ड यूज किया जावास्क्रिप्ट में। एंड then हमने यहाँ पे क्या किया, x is equal to twenty twenty and x is equal to thirty, sorry. तो हमने क्या किया, जैसे हमने वेर में किया, लेट में किया, लेट में हमको एरर आ गई थी, वेर में नहीं आई थी। अब कॉन्स्ट के केस में क्या होगा, अगर मैं कॉन्स्ट के केस में अगर दो वेरिएबल के नेम सेम कर दूंगा, हालांकि मेरी वैल्यू डिफरेंट है पर नेम सेम है, तो अब यहाँ पर क्या होने वाला है, तो यहाँ पे भी सेम आपको एरर देखने को मिलेगी। देख सकते हैं guys, x has already been declared. अगर मैं यहाँ पर y करता तो मेरा चल जाता, ठीक है। अगर मैं दोनों को y करता तो नहीं चलता, क्योंकि दोनों के नेम सेम हो गए। तो यहाँ पर आपको पहला डिफरेंस ये समझ में आया होगा कि हम जब भी बैर से कोई वेरिएबल बनाते हैं तो हम रिक्रिएट कर सकते हैं सेम नेम से, पर लेट और कॉन्स्ट के केस में हम दो वेरिएबल का नेम सेम नहीं रख सकते हैं। ये पहला फर्क है, बिगिनर्स के लिए इंटरव्यूज में पूछ लिया जाता है कि डिफरेंस क्या है, ठीक है। पहला डिफरेंस याद रखिएगा। एंड then दूसरा डिफरेंस क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मान के चलिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, बैर से ही लेकर चलूंगा, var x equal to ten, ठीक है। मैंने क्या किया, var x equal to ten, और मैं इसे सिंपल सेव करके प्रिंट कराता हूँ, प्रिंट हो रहा है, ठीक है। अब बाय the way मान के चलिए मैं यहाँ पर कोई रिक्रिएट नहीं कर रहा वेरिएबल, हालांकि मैं क्या कर रहा हूँ, रीअसाइन करने वाला हूँ अब, ठीक है। तो अब मैंने क्या कर दिया, x equal to twenty. अब आपको पता है आउटपुट क्या आने वाला है, ट्वेंटी आने वाला है, ठीक है। तो ट्वेंटी आ रहा है, ये मतलब बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है। अब मैं इसे इसी काम को मैं लेट के केस में करता हूँ, ठीक है। तो लेट के केस में करूंगा तो अभी भी यहाँ पर क्या है, let x equal to ten and then x equal to twenty. तो अब क्या है, लेट एक्स में टेन गया था पहले, फिर ट्वेंटी कर दिया, तो ये भी बढ़िया चलने वाला है, ठीक है। तो बढ़िया चलने के लिए हम देख लेते हैं, थर्टी कर देते हैं, अभी ये बढ़िया चलने वाला है, ठीक है। देख सकते हैं थर्टी आ रहा है आपका आउटपुट। पर कॉन्स्ट के केस में क्या होता है वो देखने वाले हैं आप यहाँ पे। कॉन्स्ट जैसा कि मैंने आपको बताया, कांस्टेंट, कांस्टेंट मतलब जो कि आपने एक बार डिक्लेयर कर दिया तो आप उसे चेंज नहीं कर सकते। ये पूरे पेज के लिए या जिस जहाँ पे भी आपने बनाया है ब्लॉक में या फंक्शन के अंदर, वो उसमें वही वैल्यू रखता है जो आपने एक बार असाइन कर दिया, आप उसे बार बार चेंज नहीं कर सकते। ये होता है कॉन्स्ट का मतलब, कांस्टेंट, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो है आपको एरर मिल जाएगी, लाइक मैं यहाँ पे फोर्टी करता हूँ। अब हमें वैसे वेर होता या लेट होता तो हमें जो आंसर मिलता वो फोर्टी मिलता, पर कॉन्स्ट के केस में हमें नहीं मिलने वाला कुछ भी, हमें एरर मिलने वाली, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं असाइनमेंट टू कांस्टेंट वेरिएबल। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, असाइन क्यों कर रहे हो आप हर बार, मतलब बार बार क्यों असाइन कर रहे हो। अगर आप इसे एक बार लिखोगे तो तो चल जाएगा, जैसे किया मैंने। अगर आप यहाँ पे x equal to टेन करते हो, ठीक है, सॉरी ट्वेल्व कर दिया, तो अब आपको बोला असाइनमेंट टू कांस्टेंट वेरिएबल। आप क्या कर रहे हो, असाइन करने की कोशिश कर रहे हो, हालांकि ऑलरेडी था। कांस्टेंट का मतलब ये ध्यान रखिएगा कि कांस्टेंट का मतलब ये होता है कि आपने एक बार जो उसमें वैल्यू असाइन कर दी, यहाँ पर जो आपने वैल्यू असाइन की है ना एक्स इक्वल टू टेन, तो एक बार असाइन होने के बाद आप उसे चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये इसका कहना होता है कि आप इसे हर बार यूज़ नहीं कर सकते नए नए वे में, आप पहले ही वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। आपने एक बार जो वैल्यू डिफाइन कर दी तो वो बस डिफाइन हो गई, पत्थर की लकीर है, आप उसे बाद में चेंज नहीं कर सकते। तो दूसरा जो डिफरेंस है वो आपको समझ में आया कि हम रीअसाइन नहीं कर सकते हैं कॉन्स्ट को, हालांकि हम Let को और वेरिएबल को, वेर को असाइन रीअसाइन कर सकते हैं, पर हम आ, उसको असाइन नहीं कर सकते हैं जो हमने कॉन्स्ट से बनाया वेरिएबल, ठीक है। तो ये होता है आपका second difference. And then third जो होता है वो मेन डिफरेंस है। थर्ड डिफरेंस क्या है वो आप समझिएगा यहाँ पर। तो मैं मान के चलिए यहाँ से एक न्यू बनाता हूँ और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक कंडीशन बनाता हूँ, ठीक है। और कंडीशन में मैं क्या करता हूँ, वेयर यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पहले थ्री ग्रेटर देन है टू से, मैंने क्या किया थ्री ग्रेटर देन है टू से, तो मैंने क्या किया यहाँ के यहाँ पे अंदर एक वेरिएबल बनाया वेर नेम से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, वेर मैसेज इक्वल टू, यहाँ पे मैं कुछ भी लिख सकता हूँ like this condition is true, ठीक है गाइस। तो अब देखिए यहाँ पर क्या है, मैं यहाँ पर जो है बाहर कंसोल डॉट लॉग कराता हूँ और मैं क्या कराता हूँ मैसेज, ठीक है। अब समझिएगा बात को यहाँ पर, ठीक है। मैं इसे प्रिंट कराता हूँ तो कंडीशन इज ट्रू चल रहा है आपका। अगर मैं इसे यहाँ की जगह यहाँ पे भी रखता हूँ अंदर तो भी मेरे को जो है आंसर सही देने वाला है, ठीक है। पर मैं इसे बाहर ही रखूँगा बेसिकली, ठीक है, बाहर रखा चल रहा है बेसिकली, ठीक है। अब इसी काम को मैं Let के साथ करूंगा। Let मैंने यहाँ पे वेर की जगह कर दिया Let, ठीक है, Let कर दिया। एंड then मैं यहाँ पर जो है इसके अंदर पहले कॉल करता हूँ इसको और मैं बाहर से हटा देता हूँ। तो अभी देखिए चलेगा, बढ़िया तरीके से चलने वाला, देख सकते हैं बढ़िया तरीके से चल रहा है। अगर बाय the way मान के चलिए मैं इसी को बाहर यूज़ करता हूँ, ठीक है। अब मैंने चलिए मान के चलिए मैंने बाहर यूज़ किया तो अब ये क्या चलने वाला है, नहीं चलेगा क्योंकि ये एरर दे देगा, मैसेज इज नॉट डिफाइंड। मतलब इसने क्या बोला, मैसेज डिफाइन ही नहीं किया और आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है। मतलब कहने का मतलब क्या है कि बैर जो होता है, बैर को आप फंक्शन के अंदर ही स्कोप होता है उसका, आप उसे ब्लॉक में कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, पर फंक्शन बनाया होता है बैर के लिए तो आप बाहर यूज़ नहीं कर सकते थे, ठीक है। पर Let के केस में क्या होता है, Let जो है ब्लॉक के अंदर भी स्कोप होता है उसका, ठीक है।
Var में क्या होता है, वेर आपका ब्लॉक के अंदर भी चलता है और बाहर भी चलता है। पर जो आप Let से बनाते हो वेरिएबल, जो आप एक ब्लॉक के अंदर बना रहे हो, लाइक अगर आप फॉर लूप के अंदर बना रहे हो या वाइल लूप के अंदर या do while loop के अंदर या एल्स if के अंदर, तो उनका जो स्कोप है वहीं पे आप बना रहे हो वहीं तक होता है, आप उसे उस ब्लॉक के बाहर यूज़ नहीं कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर पागल था जो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा था, बेसिकली मैं पागल नहीं हूँ पर आपको भी बता रहा था, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया कि आप इसे ब्लॉक से बाहर यूज़ नहीं कर सकते हैं इस वेरिएबल को, क्योंकि आपने जो है इस ब्लॉक के अंदर इस वेरिएबल को बनाया। ये जो है आपके ब्लॉक हैं, ये आपके यहाँ से स्टार्ट है, यहाँ पे एंड है, एंड then आपने उसके अंदर मैसेज नाम का एक Let करके बना दिया वेरिएबल, ठीक है। तो आप क्या चाहते हो, आप यहाँ पे तो कॉल कर सकते हो उसे इजीली, पर आप उसे बाहर यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये पहला मतलब लास्ट डिफरेंस है जो कि थर्ड डिफरेंस है कि बैर जो होता है, बैर को आप फ़ंक्शन के अंदर ही स्कोप होता है उसका, फ़ंक्शन से बाहर आप यूज़ नहीं कर सकते। हालाँकि जो Let होते हैं, Let को आप ब्लॉक के अंदर ही यूज़ कर सकते हो, बाहर यूज़ नहीं कर सकते। फ़ंक्शन तक पहुँचने की तो बात बहुत दूर की है, ठीक है। आप उसे इफ़ के अंदर बनाया तो आप उसे इफ़ के अंदर यूज़ कर सकते हो, जो भी आपने ब्लॉक बनाया आप उसके अंदर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सेम जो है फंडा वो है आपके कॉन्स्ट के साथ भी, ठीक है। अगर आप इसे यहाँ पे यूज़ कर रहे होते लाइक यहाँ पे, तो अभी क्या है ये आपको बढ़िया तरीके से आंसर देने वाला है। देखिए मैं यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, तो देख सकते हैं आपको बढ़िया तरीके से यहाँ पे आंसर दे रहा है। पर इसे अगर मैं बाहर यूज़ करता हूँ, जैसे कि मैं अब कर रहा हूँ पागलों की वाली हरकत, हालाँकि करना नहीं चाहिए पर आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है। तो देख सकते हैं अब यहाँ पे बोला मैसेज नॉट डिफाइंड। तो आपको तीसरा डिफरेंस आपको समझ में आया होगा कि वेयर जो होता है वो ओनली फ़ंक्शन के अंदर का स्कोप होता है, फ़ंक्शन से बाहर आप यूज़ नहीं कर सकते। पर जो Let And Const होते हैं ना, उनका ब्लॉक के अंदर भी स्कोप होता है, आप इन्हें ब्लॉक के बाहर से यूज़ नहीं कर सकते हैं, ये इनका स्कोप होता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा कि वेयर, Let and Const के बीच में क्या-क्या मेजर डिफरेंस हैं, जो कि आपसे पूछ लिए जा सकते हैं कि इनमें डिफरेंसेस क्या हैं। तो बेसिकली ये यूज़ होता है इनका Let const and var का, जो कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड then channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम आगे देखने वाले हैं इसका सेकंड पार्ट, और जो कि हमारे टेम्पलेट लिटरल्स के ऊपर होगा, जो कि बिगनर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे as a beginner. So thank you, मिलते हैं हम नेक्स्ट tutorial में।